एवरीवन, गुड मॉर्निंग। बच्चों, Jharkhand TET का जो नोटिफिकेशन है वो आ चुका है और आपके जो आवेदन है वो भी शुरू हो गए हैं। तो हम लोग इसके ऊपर पूरी चर्चा करेंगे इसके नोटिस के साथ में। ये विज्ञापन झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची, ठीक है, आप लोग देख रहे हैं ये टेट का एग्जाम है और इस पर मैंने पहले भी वीडियो एक बनाया था, पर जिन बच्चों तक वो वीडियो नहीं पहुंचा है, होप सो कि ये वाला वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचेगा। और बिल्कुल वही सिस्टम रहने वाला है जैसा आपका CTET का रहता है। जितने भी स्टेट्स हैं सभी स्टेट के लोग इसमें अलाउ हैं। b.ed वाले बच्चे पेपर वन के लिए अलाउ नहीं है। ऑलराइट, आप लोग पेपर टू भर सकते हैं। और इसके अलावा इसका जो सिलेबस वगैरह है और सेम टू सेम वैसा ही रहने वाला है जैसा आपका CTET का रहता है। कुछ थोड़ा बहुत चेंजमेंट आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर कैटेगरी वाइज दिया गया है कि आपको कितने प्रतिशत अंक की ज़रूरत है, तो आप लोगों का जो भी वर्ग है, जो भी कैटेगरी, आप उससे अपने इन नंबरों को मैच कर सकते हैं। ठीक है, सबसे ज़्यादा जनरल कैटेगरी वाले को ही चाहिए। फॉर्म भरने की एक यही रिक्वायरमेंट है कि आप भारत के नागरिक हों। इसके अलावा आप पे कोई भी, अ, मतलब चार्जेस ना हो, क्रिमिनल चार्जेस ना हो, मतलब कि आप दोषी ना हो किसी भी प्रकार से, ठीक है। और आपकी जो परीक्षा की शुल्क रहने वाली है, जो फीस रहने वाली है, वो तेरह सौ पंद्रह सौ रुपये बहुत हाई है। पेपर भी लगभग आपका आठ साल बाद हो रहा है ये, इस पर हमने पहले भी चर्चा की थी, एक और न्यूज़पेपर की कटिंग थी उसके थ्रू चर्चा की थी। और आप लोग अपनी अपनी कैटेगरी वाइज यहाँ पर फीस भी देख सकते हैं, जो कि जनरल कैटेगरी वालों को पंद्रह सौ है, बाकी सब लोग आप अपनी यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। और जो समय रहेगा आपकी परीक्षा का वो बिल्कुल वही ढाई घंटे। और इसके अलावा जो बच्चे दृष्टिबाधित हैं उनको तीस मिनट का एक्स्ट्रा समय दिया जाएगा, मान लीजिए उन्हें तीन घंटे दिए जाएंगे। और एक से पाँच लेवल वन, छः से आठ लेवल टू, जो कि आपका b.ed वाले बच्चे लेवल टू में अलाउ है, ठीक है। इस तरीके की ये पूरी की पूरी नोटिस है। और अगर हम लोग आवेदन की बात कर लें तो आवेदन आपका शुरू हो चुका है। हाँ, देखती हूँ यहाँ कहीं पे लिखा होगा, हाँ ये लास्ट की लाइन में बिल्कुल लिखा हुआ है कि आपका तेईस जुलाई से आवेदन शुरू हो गया है बाईस अगस्त के लिए। तो जो बच्चे CTET नहीं भी क्लियर कर पाए थे उनके लिए भी कहीं ना कहीं एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप Jharkhand TET को दे सकते हैं। इसके अलावा जो वैकेंसीज वगैरह आएंगी वो फिर आप झारखंड में आने के चांसेस हैं, ठीक है। तो आप एटलीस्ट उसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे। चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.